तो क्लास, अब हम सीखेंगे हमारे दूसरे सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है बेनिफिट्स फ्रॉम Transgenic Animals। अगर हम बात करें कि हमें इन Transgenic Animals से क्या-क्या फ़ायदा हो रहा है, तो वो हम यहाँ पर सीखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट के बारे में कि कैसे Transgenic Animals नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट को समझने में हमारी मदद करते हैं। दूसरा बेनिफिट है स्टडी ऑफ द डिजीज़। कोई पर्टिकुलर डिजीज़ का अगर हमें पता लगाना है तो Transgenic Animals पर एक्सपेरिमेंट कर कर हम अच्छे से डिजीज़ को पहचान सकते हैं या उसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। तीसरा बेनिफिट है बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स। बहुत सारे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स हमें Transgenic Animals से मिल सकते हैं। उसके बाद जो हम बेनिफिट की बात कर रहे हैं उसका नाम है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, जिसमें हम बात करेंगे किस तरीके से हम केमिकल्स को टेस्ट कर सकते हैं Transgenic Animals के अंदर और उनकी सेफ्टी लेवल्स का पता लगा सकते हैं। और जो लास्ट बेनिफिट हम स्टडी करेंगे वो है हमारा वैक्सीन सेफ्टी, कि कोई पर्टिकुलर वैक्सीन अगर ह्यूमन बॉडी में डालना है या इंसर्ट करना है तो उसके पहले हम यहाँ पर Transgenic Animals में चेक करते हैं कि वो सेफ होगा या नहीं होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारा सबसे पहला बेनिफिट, जिसका नाम है नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट। जैसा कि हम जानते हैं कि जो हमारी बॉडी का जेनेटिक मटेरियल है वो बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस को और स्ट्रक्चर को कंट्रोल करता है। तो हम बात करते हैं कि जो Transgenic Animals हैं उन्हें हम यूज़ कर सकते हैं ताकि हम स्टडी कर सकें कि किस तरीके से हमारी बॉडी में जीन रेगुलेशन होता है, और इसी के साथ-साथ हम स्टडी कर सकें फॉरेन जीन्स के बारे में और उनका इफेक्ट हमारी नॉर्मल बॉडी फंक्शंस पर। तो ओवरऑल जैसा कि हम जानते हैं कि जो जीन है हमारी बॉडी में या जो पूरा जेनेटिक मटेरियल है वो पूरे ग्रोथ और डेवलपमेंट को कंट्रोल करता है ह्यूमन के अंदर और उसकी नॉर्मल फिजियोलॉजी को भी। तो इसकी स्टडी करने के लिए हम Transgenic Animals को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। Thus, transgenic animals helps in studying the biological effect of the gene. तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम लेते हैं एक माउस जिसका जेनेटिक मटेरियल यहाँ पर आपको दिखाया गया है, और एक हमने लिया है वाइट वाला माउस जिसका जेनेटिक मटेरियल अलग से आपको नजर आ रहा है। तो फाइनली हम यहाँ पर इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनाते हैं एक ट्रांसजेनिक माउस जिसके अंदर हमें ऑल्टर्ड जीन हमारा नज़र आ रहा है। तो जो ब्लैक कलर का माउस था और जो वाइट कलर का था उससे फाइनली हमने बनाया एक black and white transgenic mouse containing altered gene. तो इस तरीके से जो Transgenic Animals हैं उनसे हम normal physiology and development study कर सकते हैं।
अगर हम एक एग्जाम्पल को समझें तो जो Transgenic Animals हैं वो हमारी मदद करते हैं इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर्स के बायोलॉजिकल रोल या फंक्शन को समझने के लिए। तो अगर हमें नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट स्टडी करना है तो हम स्टडी कर सकते हैं बहुत सारे कॉम्प्लेक्स फैक्टर्स के बारे में जो कि मदद कर रहे हैं ग्रोथ में। और उसमें एक इंपॉर्टेंट हमारा कौन सा ग्रोथ फैक्टर है? इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर, जिसमें हम बात करते हैं जो आई जी एफ वन है या इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर है, ये एक हार्मोन है जो कि सिमिलर होता है इंसुलिन के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ओवरऑल ग्रोथ में, चाइल्डहुड में, और इसके बहुत सारे एनाबॉलिक इफेक्ट्स भी होते हैं एडल्ट्स में। एनाबॉलिक यानी बहुत सारे कंस्ट्रक्टिव इफेक्ट जो ओवरऑल मिलकर इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स बनाने में मदद करेंगे और बॉडी की ओवरऑल ग्रोथ और डेवलपमेंट करने में भी मदद करेंगे। इसके बाद हमारा दूसरा बेनिफिट है स्टडी ऑफ डिजीज़ के बारे में। इसमें हम बात करते हैं कि जो Transgenic Animals हैं उन्हें इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो एज अ मॉडल सर्व कर सके रिसर्च में। और रिसर्च हम यहाँ पर किस बात की कर रहे हैं? यहाँ पर हम रिसर्च कर रहे हैं कि किस तरीके से जो जीन्स हैं वो ओवरऑल डिजीज़ को डेवलप करने में कंट्रीब्यूट करते हैं और फाइनली उनके ट्रीटमेंट को हम यहाँ पर कैसे डिस्कवर कर सकते हैं। तो अभी तक हमने इतने ट्रांसजेनिक मॉडल्स तैयार कर लिए हैं जो बहुत सारी ह्यूमन डिजीजेस के बारे में स्टडी करने में मदद करते हैं, जैसे कि कैंसर, अल्जाइमर्स डिजीज़ जिसमें मेमोरी लॉस हो जाता है ओल्ड एज में। उसके बाद हम बात करते हैं सिस्टिक फाइब्रोसिस की, जिसमें म्यूकस डेवलप हो जाता है लंग्स के अंदर और फाइनली वो ब्लॉक कर देता है पूरे रेस्पिरेटरी पाथवे को। और एक और डिजीज़ की हम बात करते हैं जिसे हम बोलते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जिसमें जो जॉइंट्स हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है, उनमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है। तो जो जॉइंट्स हैं उनको बेंड करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि उनमें पेन होता है। तो इन सारी डिजीज़ेस के लिए या इन सारी डिजीज़ेस को स्टडी करने के लिए Transgenic Animals को बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है। इसके बाद अगर हम बात करें बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स के बारे में, तो जो ट्रांसजेनिक माउस है या बाकी सारे Transgenic Animals हैं वो बहुत सारे यूज़फुल प्रोडक्ट्स बनाने में मदद करते हैं जो एज अ बायोलॉजिकल प्रोडक्ट काम आते हैं और डिजीज़ेस को ठीक भी करते हैं। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसका नाम है alpha one antitrypsin double A T, जो कि एक ह्यूमन प्रोटीन है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोटीन है क्योंकि ये ट्रीट करता है एम्फाइसेमा को और प्रोटेक्ट करता है लंग्स को। अब ये एम्फाइसेमा डिजीज़ क्या है उसे यहाँ पर हम समझेंगे। एम्फाइसेमा एक ऐसी लंग कंडीशन है that causes shortness of breath, यानी सांस लेने में हमें दिक्कत होती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो एयर सैक्स हैं लंग्स में वो डैमेज हो गए हैं और इनके डैमेज होने की वजह से हम सांस नहीं ले पाते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, यहाँ पर आपको दिखाया गया है क्रोमोसोम और इसमें एक जीन हाईलाइट किया गया है जो कोड करता है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन को, और अल्टीमेटली ये अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन मदद करता है एम्फाइसेमा को ट्रीट करने में।
इसके बाद हम बात करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ वेरियस डिजीजेस। तो बहुत सारे अटेम्प्ट्स किए गए थे Transgenic Animals के ऊपर ताकि वो मदद कर सके फिनाइल कीटोन्यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस जैसी हेरिडिटरी डिजीजेस को ठीक करने में। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, सबसे पहले डेवलप की गई थी एक ट्रांसजेनिक काउ जिसका नाम रखा गया था रोजी। तो ये फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ थी जिसे बॉर्न किया गया था इन द ईयर 1997 और इसने प्रोड्यूस किया था ह्यूमन प्रोटीन एनरिच्ड मिल्क, यानी जो मिल्क इसने प्रोड्यूस किया था वो बहुत ज़्यादा रिच था ह्यूमन प्रोटीन में। और इसके अंदर हमने इंसर्ट किया था ह्यूमन का जीन जिसका नाम था अल्फा लैक्टे एल्ब्यूमिन, और इस तरीके से इसे हमने बनाया था फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ। अगर हम बात करें अल्फा लैक्टे एल्ब्यूमिन के बारे में तो इसके अंदर हम बात कर रहे हैं ये ऐसा मिल्क है जो कंटेन कर रहा था 2.4 grams of human protein per litre of milk, यानी जो रोजी काउ हमने Transgenic Animal के तौर पे बनाई थी ये प्रोड्यूस कर रही थी इतना ह्यूमन प्रोटीन एनरिच्ड मिल्क जिसके अंदर था 2.4 ग्राम्स ऑफ ह्यूमन प्रोटीन। इसे दिया गया था बेबीज़ को और ओल्ड वंस को, यानी एडल्ट्स को, स्पेशली जिनके अंदर डाइजेस्टिव और न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट ज़्यादा थी। हम बोल रहे हैं it was a more balanced product for human babies than natural cow milk. इसके बाद हम बात करेंगे हमारे दूसरे बेनिफिट के बारे में जिसका नाम है वैक्सीन सेफ्टी। तो हम बात करते हैं कि जो ट्रांसजेनिक माउस डेवलप किए गए हैं उन्हें यूज़ किया जाता है वैक्सीन्स की सेफ्टी को टेस्ट करने के लिए। जैसे कि हम यहाँ पर बात करते हैं पोलियो वैक्सीन। तो जो पोलियो वैक्सीन डिस्कवर की गई थी उसे पहले टेस्ट किया गया था ट्रांसजेनिक माउस के अंदर ता, ताकि हम टेस्ट कर सकें कि जो वैक्सीन है वो सेफ है या नहीं ह्यूमंस को देने के लिए। तो हम बात करें कि जो ट्रांसजेनिक माउस है उन्हें यूज़ किया जाता है पोलियो वैक्सीन के लिए, और अगर ये सक्सेसफुल हुए तो हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं ताकि हम मंकीज़ को रिप्लेस कर सकें। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर माउस, जो ट्रांसजेनिक माउस हमने डेवलप किए हैं वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल और रिलायबल हो जाते हैं तो हम रिप्लेस कर सकते हैं मंकीज़ के यूज़ को वैक्सीन सेफ्टी के लिए और हम इन्हें बचा सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे हमारे अगले बेनिफिट के बारे में जिसका नाम है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग। इसे हम टॉक्सिसिटी टेस्टिंग भी बोल सकते हैं। जैसा कि नाम है सेम वैसा ही यहाँ पर हम करते हैं। हम यहाँ पर टेस्ट करते हैं टॉक्सिक केमिकल्स को। तो यहाँ पर Transgenic Animals लिए जाते हैं जो कि मदद करते हैं केमिकल्स की टॉक्सिसिटी को पहचानने के लिए। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम बोल रहे हैं कि जो ट्रांसजेनिक माउस है वो सेंसिटिव होता है टॉक्सिन्स के लिए as compare to the non transgenic animals जो कि इनसेंसिटिव होते हैं टॉक्सिन्स के लिए। तो जो Transgenic Animals हैं उन्हें इस तरीके से तैयार किया जाता है कि इनके अंदर जीन इंसर्ट किया जाता है और ये जीन इन्हें बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बना देता है टॉक्सिक सब्सटेंसेस के लिए, और इसी तरीके से फिर इफ़ेक्ट्स को स्टडी किया जाता है।
तो इसमें हम बात कर रहे हैं जो इफ़ेक्ट होता है टॉक्सिक सब्सटेंसेस का ट्रांसजेनिक माउस के ऊपर, उसे रिकॉर्ड किया जाता है, उसे स्टडी किया जाता है और फाइनली जो रिजल्ट्स हमें मिलते हैं उससे हमें पता लगता है कि कौन सा केमिकल टॉक्सिक होगा अगर ह्यूमन बॉडी में दिया गया और कौन सा केमिकल लेस टॉक्सिक या नॉन टॉक्सिक होगा।